My cartoon TV.
क्रिसमस का समय नज़दीक आने वाला था। सभी लोग क्रिसमस मनाने की तैयारियों में लग गए थे। पास ही के जंगल में चार भूत रहते थे। वह भी क्रिसमस मनाने के लिए ज़ोर शोर से तैयारियों में जुटे हुए थे।
अरे भाई, क्रिसमस आने वाला है, क्या क्या तैयारियां की है? लिस्ट वगैरह सब बना लिया है ना? हमारे पास सिर्फ पेड़ है और कुछ भी नहीं। लाइट वाइट ले आओ, सजाने के काम आएगी। मिठाइयाँ तैयार कर लो, आस पड़ोस के चुड़ैल और भूतों को भी बुला लो। हाँ हाँ, मैं अभी जाता हूँ और सभी आस पड़ोस के चुड़ैल और भूतों को न्योता देता हूँ। क्या है कि क्रिसमस कभी अकेले नहीं मनाना चाहिए, यह तो सबका त्योहार है। जरूरी थोड़ी है सिर्फ इंसान ही क्रिसमस को मनाए। तू मेरे साथ चलेगा क्या, बड़े दांत वाले भूत? हाँ भाई, मैं अपने पीपल के पेड़ को सजा चुका हूँ और उसके अंदर अपना क्रिसमस पेड़ भी रख चुका हूँ। तुम तीनों अपने पेड़ों को देख लो, कोई जंगली जानवर आकर उसे तोड़ ना दे। मैं तो जा रहा हूँ, चल भाई मुच्छड़।
मूंछ वाला और दांत वाला भूत दोनों चले जाते हैं। अब छोटा भूत और बिना सिर वाला भूत अकेले होते हैं।
और सुन छोटू, मैं जा रहा हूँ अपने दोस्तों के यहाँ, थोड़ा देख कर आता हूँ कि उसने क्रिसमस मनाने की क्या तैयारी की है <laughs> और हमें और क्या सामान चाहिए पड़ेगा। मैं दूसरे जंगल से जल्द लौट आऊंगा, तब तक तू देखना कोई जंगली जानवर पेड़ों को ना छुए। <laughs> ठीक है भैया, जैसा आप कहो।
बिना सिर वाला भूत उड़कर दूसरे जंगल में चला जाता है।
अरे राजू, तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? तीन बार तो तुझे कह चुका हूँ ये सजावट वगैरह छोड़ दे, सबसे पहले क्रिसमस ट्री ले आ जाकर। भला कभी क्रिसमस ट्री के बगैर क्रिसमस मनाया जा सकता है? मैं अभी बाजार के लिए निकल जाता हूँ और सबसे सुंदर वाला क्रिसमस ट्री लेकर आता हूँ।
राजू वहां से चला जाता है। बाजार जाने से पहले उसे दीपू मिलता है।
अरे राजू, कहाँ जा रहा है भाई? क्रिसमस की तैयारी करने के लिए क्रिसमस ट्री लेने जा रहा हूँ बाजार। तू यहाँ क्या कर रहा है? चल मेरे साथ तू, अगर नहीं गया तो भैया परेशान होंगे। अरे अभी तो बहुत समय है, आजा थोड़ी बातें करते हैं, फिर दोनों साथ चलेंगे। पर यार अगर क्रिसमस ट्री ले जाने में देर हुई तो मनोज भैया बहुत डांट लगाएंगे। अरे कुछ नहीं होगा, पास में ही एक पब खुला है नया, वहां पर बेहतरीन बेहतरीन नए नए ड्रिंक्स मिलते हैं। आजा चल दो दो घूंट लगा कर आते हैं। लेकिन मुझे तो पैसे हिसाब से दिए थे भैया ने, कुछ भी खर्च किया तो क्रिसमस ट्री नहीं ले पाऊंगा। तेरे पास अलग से पैसे हैं क्या? नहीं मनोज भैया ने मुझे कोई पैसे नहीं दिए।
अरे पब में एक गेम भी है जिसमें अगर तू जीत गया तो ऐसे एक नहीं दस ट्री खरीद सकता है। अरे नहीं यार, मुझे माफ करो।
दीपू उसे जबरदस्ती पब ले जाता है और राजू जुए में पैसे हार जाता है।
अरे अब मैं क्या करूं, मैंने तो सारे पैसे जुए में लगा दिए। दीपू कुछ तो बता मेरे भाई। अरे तू घबरा क्यों रहा है, पैसे चले गए तो क्या हुआ, हमें क्रिसमस ट्री ही चाहिए ना। मैंने देखा है जंगल में तीन पेड़ देखे थे, ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें कोई वहां रखकर भूल गया हो, तो हम उनमें से ही एक उठा लाते हैं। ठीक है, तू भी चल मेरे साथ।
राजू और दीपू जंगल चले जाते हैं।
अरे मुझे एक बात तो बता, तुझे कैसे पता चला कि यहाँ पर क्रिसमस ट्री रखे हुए हैं? मैं आज सुबह गाड़ी से यहाँ पर आया था, तब मैंने यहाँ पर एक आदमी को बात करते हुए सुना था। मैं जब यहाँ पर आया तो मैंने देखा कि यहाँ पर क्रिसमस ट्री रखे हुए हैं और इनकी देखरेख करने वाला भी कोई नहीं। मुझे लगा शायद यह पेड़ हमारे ही काम आ सकते हैं, क्योंकि बीच जंगल में तो कोई क्रिसमस नहीं मनाएगा ना। हाँ, यहाँ पर देखने पर तो दूर दूर तक कोई भी इंसान नहीं नजर आ रहा। ऐसा लगता है जैसे यहाँ पर कोई इन्हें छोड़कर चला गया हो। चलो तो फिर एक पेड़ उठा लेते हैं।
वो लोग वहां से एक पेड़ उठा लाते हैं। उस पेड़ पर छोटा सा भूत सो रहा होता है। जब छोटा भूत जागता है तो सोच में पड़ जाता है।
अरे ये मैं कहाँ आ गया? इस जगह को तो मैंने पहले कभी भी नहीं देखा। क्या ये कोई सपना है?
दीपू और राजू उसे देखकर चौंक जाते हैं।
अरे बाप रे, ये भूत कहाँ से आ गया? क्या इसके साथ हमें क्रिसमस मनाना पड़ेगा? अरे हम लोग तो जंगल से क्रिसमस ट्री ले आए थे, मुझे लगता है ये उसी में छुपा बैठा था। अच्छा, तुम लोग मेरा ट्री यहाँ पर लेकर आए हो, मैं तुम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मेरा ट्री मुझे वापस कर दो।
तभी मनोज वहां आ जाता है।
यह सब क्या है? कौन हो तुम लोग और यहाँ कैसे आ गए? इन दोनों ने मेरा पेड़ चुराया है, मुझे मेरा क्रिसमस ट्री वापस चाहिए। भैया ये झूठ बोल रहा है, यह एक भूत है और हमारा क्रिसमस बर्बाद करने के लिए यहाँ आया है। आप जल्दी से इस पर गंगा जल छिड़क दीजिए।
मनोज इस पर गंगा जल छिड़क देता है और छोटा भूत जलकर राख हो जाता है। तीनों भूत अपने पेड़ के पास आकर सोचते हैं।
और मुझे लगता है छोटू को भी अपने साथ ले गया। मैंने उसे रखवाली के लिए यहाँ छोड़ा था, लेकिन मुझे वह कहीं भी नजर नहीं आ रहा।
तीनों भूत उड़ते उड़ते मनोज के घर के सामने रुक जाते हैं।
इस घर के अंदर किसी ने गंगा जल छिड़का हुआ है, हम अंदर नहीं जा सकते। वो देखो, हमारा पेड़ अंदर लगा हुआ है। इस घर के लोगों ने हमारे पेड़ को चुराया है। जंगल में उन लोगों ने हमारे क्रिसमस ट्री को देखो और मन में लालच आ गई, इसलिए वो उसे यहाँ पर लेकर आए हैं। छोटू को रखवाली के लिए छोड़ा था शायद, उन्होंने उसका भी कुछ किया होगा। मुझे लगता है कोई आदमी अपने घर के चारों तरफ गंगा जल बिना किसी वजह के नहीं डालता। जरूर छोटू यहाँ आया होगा और इन लोगों ने गंगा जल छिड़क कर उसे जला दिया होगा। अगर ऐसा किया है ना इन्होंने, तो मैं इनमें से एक को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। क्रिसमस मनाने का सभी को हक है। इन लोगों ने हमारा पेड़ चुराकर हमारे भाई को जला डाला। मैं एक लड़की बनकर इनको बाहर बुलाता हूँ, जैसे ही ये लोग बाहर आ जाएंगे हम इन लोगों को मार डालेंगे। ठीक है, तुम सही कह रहे हो, यह सबसे बेहतरीन तरीका है। हमें अंदर जाने का खतरा है, लेकिन वो बाहर जरूर आएंगे।
दांत वाला भूत एक सुंदर लड़की का रूप ले लेता है और मनोज के घर की बेल बजाता है।
जल्दी जाकर दरवाजा खोलना, मनोज भैया आएंगे तो फिर डांटेंगे।
राजू दरवाजा खोलता है और अपने सामने एक सुंदर लड़की को देखकर बहुत खुश हो जाता है। मेरा नाम सुनीता है, मैं इस जंगल में रास्ता भटक गई हूँ और आज क्रिसमस भी है। क्या आज रात में आप लोगों के साथ क्रिसमस मना सकती हूँ? तभी पीछे से दीपू आ जाता है। दीपू लड़की को देखता है तो राजू से कहता है,
राजू तू एक काम कर, मनोज भैया को इनके बारे में बता, जब तक मैं इनसे बात करता हूँ।
राजू अंदर चला जाता है मनोज को बताने के लिए। चलिए ना, थोड़ी देर बात ही करते हैं। अंदर एक बार आ जाऊंगी तो आपसे खुलकर बात नहीं कर पाऊंगी। क्रिसमस मनाने के लिए तो पूरी रात बाकी है। इससे पहले आप मुझे अपने बारे में थोड़ा बहुत बता दें।
हाँ हाँ जरूर, जो कोई भी बात आपको करनी है मैं सुनने के लिए तैयार हूँ। चलिए कहाँ तक चलना है, मैं आपके साथ कुछ देर तक टहलने के लिए भी तैयार हूँ।
दीपू जैसे ही थोड़ी दूर जाता है तो भूत उससे पूछता है, मैंने सुना है इस जंगल में भूत रहते हैं, आपको क्या लगता है, क्या यह सच बात है? भूत वगैरह होते हैं क्या? या फिर लोग ऐसे ही बदनाम करने के लिए बातें बनाते हैं ताकि लोग जंगल नहीं जाएं, अफवाह उड़ा देते हैं?
हाँ हाँ मैंने भी सुना है और आज तक तो मैंने कभी विश्वास नहीं किया था, लेकिन आज जब उस जंगल से क्रिसमस ट्री लेकर आया तब उसमें से एक भूत निकला। मैं तो बहुत ही डर गया था, लेकिन सही वक्त पर मनोज भैया ने गंगा जल छिड़क कर उस भूत को वहीं भस्म कर डाला। कोई और भूत हमारे घर में ना आए, इसलिए मनोज भैया ने सारे घर के कोनों में गंगा जल छिड़क दिया है।
लेकिन अगर कोई भूत आपको बहला फुसलाकर आपको आपके घर से दूर ले जाए तब आप क्या करेंगे?
अरे इस बारे में तो मैंने सोचा ही नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। आज के दिन मेरी किस्मत इतनी खराब थोड़ी होगी कोई भूत आकर मुझे ले जाए। इसके आगे जो भी होगा अच्छा ही होगा।
मैं बताती हूँ इसके आगे क्या होगा। दांत वाला भूत अपने असली रूप में आ जाता है और दीपू को चिल्ला के कहता है,
तूने हम लोगों का क्रिसमस ट्री चोरी किया और उसके बाद हमारे छोटे भूत को भी जला दिया। अब तेरा मरना तय है लड़के।
और वो उसके गले में अपने बड़े बड़े दांत गाड़ देता है। दीपू दर्द से चिल्लाने लगता है,
बचाओ बचाओ राजू, मनोज भैया बचाओ।
मनोज गंगा जल की शीशी लेकर बाहर निकलता है और दीपू के पास आ जाता है, लेकिन तब तक दीपू मर चुका था।
जो कोई भी हो सामने आओ, तुमने इस बेचारे को क्यों मारा?
तीनों भूत मनोज के सामने आ जाते हैं।
तुम्हारे साथियों ने हमारे छोटे भाई को जला दिया, यह गलती की थी, और तुम्हारे साथ खड़े इस लड़के राजू ने भी, हम इसे नहीं छोड़ेंगे। क्या यह लोग सच कह रहे हैं राजू? हाँ भैया, मैंने आपके दिए हुए पैसों से जुआ खेल लिया था, सारे पैसे खर्च हो गए थे और दीपू ने मुझे बताया था कि जंगल में से एक पेड़ ले आओ। मुझे माफ कर दीजिए भैया। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने तुम्हें जो पैसे दिए थे क्रिसमस ट्री लाने के लिए, तुमने उसका जुआ खेल लिया। तुम्हारे कारण एक भूत बेवजह ही जल गया। और इन लोगों की भी बात सही है, अगर तुमने गलती की है तो तुम्हें इसकी सजा मिलनी ही चाहिए। लेकिन तुम मेरे भाई हो, इसलिए मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। आप लोगों का एक भाई खोया था और मैंने भी आज अपना एक भाई खो दिया है, इसलिए मैं यही कहूंगा कि आप लोग पुरानी बातों को भूल जाएं और आइए हम सब मिलकर एक साथ क्रिसमस मनाते हैं।
तीनों बहुत सोचते हैं और फिर कहते हैं,
तुम बहुत भले आदमी लगते हो मनोज, लेकिन हम भूत हैं। हम लोगों को भी क्रिसमस मनाने का अलग तरीका है और तुम्हारा अलग, इसलिए हम लोग साथ मिलकर क्रिसमस नहीं मना सकते। तुम चाहो तो यहाँ पे रख सकते हो, हमें अपना बदला लेना था जो हम ले चुके हैं। अब तुम अपने घर जाओ और क्रिसमस मनाओ, हमें भी अपने जंगल जाकर अपने साथियों के साथ क्रिसमस मनाना है।
मनोज उसकी बात मान लेता है और अपने घर वापस चला जाता है। भूत भी अपने घर, अपने जंगल लौट जाते हैं और फिर वो लोग बाकी भूतों के साथ मिलकर खुशी खुशी क्रिसमस मनाते हैं।